चोट तो विराट कोहली को लगी, लेकिन दर्द ज़्यादा हुआ रोहित शर्मा को और पूरी इंडियन क्रिकेट टीम को। लेकिन कैसे किंग कोहली ने फाइनली तीसरे दिन के खेल में अपनी इनिंग के साथ और सरफराज खान के साथ इस मैच को न्यूजीलैंड के हलक से निकालकर वापस से भारत की झोली में ला दिया है और कैसे इन दोनों के बल पर ही इंडियन क्रिकेट टीम जीतेगी, आपको इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड की टीम के बीच में खेला जा रहा सीरीज का पहला टेस्ट मैच जो हमारे हाथों से निकल चुका था, वो अब वापस से भारत के हाथों में आता हुआ नजर आ रहा है और ये सब कुछ मुमकिन हुआ इसके तीसरे दिन के खेल में। देखिए, हमने तो यही सोचा था कि 46 पे ऑल आउट होने के बाद और 400 रन बनने के बाद 350 से ज़्यादा रन की लीड के बाद इंडियन क्रिकेट टीम की मोराल पूरी तरीके से डाउन हो जाएगी, हम इस मैच को हार जाएंगे। लेकिन रोहित शर्मा ने जायसवाल के साथ मिलकर अपना पचासा लगाया। जायसवाल ने भी अच्छी खासी 35 रन की पारी खेली, लेकिन उसके बाद असली समा बांधा विराट कोहली और सरफराज खान ने मिलकर। विराट कोहली और सरफराज खान के बीच में टोटल 140 रन की पार्टनरशिप हुई और इस पार्टनरशिप को देखकर एक वक्त पर कीवीज भी सर पकड़कर बैठ गए थे कि भाई इनको कैसे तोड़ा जाए। हालांकि पार्टनरशिप तो टूट गई, लेकिन जब पार्टनरशिप टूटी तो ऐसे मोड़ पर टूटी कि रोहित शर्मा भी शॉक हो गए थे, इनफैक्ट इमोशनल भी हो गए थे एक वक्त पर। अब आखिरकार पार्टनरशिप कैसे टूटी, पूरा मैटर क्या हुआ था वो आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको ये बता देना चाहता हूं कि 102 गेंदों के अंदर विराट कोहली ने 70 रन की ताबड़तोड़ पारी खेली और इस पारी से आज उनके टेस्ट में 9000 रन पूरे हो चुके हैं। उनके 31 अर्धशतक हो गए हैं, शतक से वो चूक गए 30वें शतक से अपने, बट होपफुली नेक्स्ट मैच में वो भी आ जाएगा। उधर सरफराज खान ने भी हाफ सेंचुरी लगाई, 70 रन की इनिंग उनकी भी थी और ये 7 मैचेस के अंदर इंटरनेशनली वो अपने 4 हाफ सेंचुरीज लगा चुके हैं। अब इन दोनों के बल पर हमारा स्कोर 200 से ज़्यादा हो चुका है और लीड 125 रन की बची है, जिसे ले देकर हम उतार ही देंगे और फिर या तो मैच ड्रॉ की तरफ जाएगा या कोई चमत्कार करके रोहित साहब चाणक्य नीति लगाकर हमें इस मैच में जिता देंगे। अब देखिए, हुआ ऐसा कि दिन का खेल जब खत्म हो रहा था तो ग्लेन फिलिप्स जो हैं बड़े चालाक गेंदबाज हैं, उनचासवें ओवर की आखिरी गेंद थी, एक स्लोअर गेंद, एक वाइडर गेंद का उन्होंने इस्तेमाल किया। गेंद विराट के बल्ले का एज लेकर विकेट कीपर टॉम ब्लंडल के हाथ में चली गई। उन्होंने इस कैच को छोड़ा नहीं। अल्ट्रा एज विराट कोहली का था, वो खुद भी जानते थे। बड़ी स्क्रीन पर जैसे ही इसे फ्लैश किया गया, रोहित शर्मा का तो भाई दिल ही टूट गया था। फोटोज आपके सामने हैं। इतने ज़्यादा निराश हो गए थे कि उनको यकीन ही नहीं हो रहा था कि विराट कोहली मैदान से बाहर आउट होकर आ रहे हैं, क्योंकि वो लास्ट बॉल थी लिटरली दिन की। लेकिन कहते हैं ना कि सच हमेशा कड़वा ही होता है। ये कोई वैसा ही सच था जो सबको कड़वा लग रहा था, फिर वो चाहे रोहित शर्मा थे, इंडियन क्रिकेट टीम का पूरा खेमा था, या फिर मैदान में बैठे फैंस थे जो इस बात का वेट कर रहे थे कि भाई चौथे दिन में तो हमें विराट का थर्टीएथ टेस्ट सेंचुरी दिखेगा। खैर, इस बार नहीं तो अगली बार सही, सेंचुरी तो लगकर रहेगी बॉस। और विराट की इस इनिंग ने इंडियन क्रिकेट टीम की जान में जान वापस से ला दी है, वरना न्यूजीलैंड ने तो शिकंजा कस लिया था इस मैच में।
Rishabh Pant भी वापस से फिट होते नजर आए हैं, मैदान में प्रैक्टिस कर रहे थे, तो होपफुली वो केएल राहुल, जडेजा और अश्विन मिलकर अगर एक अच्छा खासा टोटल कल के दिन में बनाते हैं तो हम इस मैच को बेशक जीत सकते हैं पांचवें दिन में। ये रोहित शर्मा है बॉस, कुछ भी कर सकते हैं। तो आप सभी विराट और सरफराज की पारी को 10 में से कितने नंबर देंगे नीचे कमेंट कर दीजिएगा। ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ तक देख ही लिया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you so much, take care.